आज के वीडियो में आप सीखने वाले हैं infinitive. Infinitive to plus verb की फर्स्ट फॉर्म आ जाती है तो वो क्या होते हैं? इन्फिनेटिव। टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगना। अब इसमें क्या-क्या आपके डाउट क्लियर होने वाले हैं। इज़ के साथ to be वन आ जाएगा, एम के साथ to be one, are के साथ टू लगकर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ऐसे ही वॉज वर के साथ टू लगकर वर्ब की first form, has have had के साथ टू लगकर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, will have के साथ टू लगकर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, यूज्ड टू के साथ टू लगकर वर्ब की first form, about, going, want, wanted, may, must, might, इन सभी के साथ टू लगकर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यानी कि इन्फिनेटिव आ जाता है। तो क्या सेंस जाता है, क्या मतलब निकल कर आता है? तो बहुत ही सिंपल तरीके से यहाँ पर मैं आपको साधारण सी सिंपल सी भाषा में समझाने की कोशिश करूँगी कि क्या सेंस निकल कर आएगा, क्या मतलब जाएगा। जब इसी का ही टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है, जब इसी का ही हम पैसिव बनाते हैं ना, टू के साथ बी लगकर वर्ब की थर्ड फॉर्म लग जाती है, तो ऐसे सेंटेंसेस भी आपको देखने को मिलते हैं। तो चलिए एक एक करके सभी कॉन्सेप्ट को हम सीखते हैं। तो यहाँ पर देखिए पैसिव का मैंने बताया टू बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, मतलब इसी इन्फिनेटिव का जब पैसिव बनाएंगे तो टू के साथ बी लगाकर वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाई जाती है। तो सबसे पहले is to, am to, are to, was to, were to और इन्हीं के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। टू के बगल में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लग जाएगी, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो ही ये इन्फिनेटिव कहलाएगा। तो इन सभी के साथ अगर टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है तो क्या मतलब निकलता है। अगर किसी वाक्य में सेंटेंस, सेंटेंस में इस तरीके से आएगा तो इसका सेंस जो है हिंदी में निकलेगा, काम होने को है, काम हुआ नहीं है, बाकी है, मतलब काम अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, होने को है या होने वाला है, किसी भी तरीके से आप हिंदी में कह सकते हैं, वो काम अभी पेंडिंग है, बाकी है। जैसे एक सेंटेंस है, मैं एक अध्यापक हूँ, तो यहाँ पर अगर हिंदी में सबसे पहले देखें, हिंदी में अगर पहचान देखें तो होने को है, ठीक है, होने वाला है, ऐसे भी निकल सकता है। अब मैं एक अध्यापक हूँ तो यहाँ पर है I am a teacher, तो यहाँ पर आप जो है एम के बाद में यहाँ पर जो है टीचर लगा है, तो आप यहाँ पर एक टीचर हैं, यानी मैं एक अध्यापक हूँ तो है यहाँ पर, ये काम होने को है, होने वाला है, ऐसा नहीं है। स्टेट ऑफ बीइंग, कर्ता की अवस्था की बात की जा रही है कि जो आई है, सब्जेक्ट है, वो क्या है, कैसा है, उसकी स्टेट, अवस्था, काला है, गोरा है, छोटा है, ठीक है, अमीर है, गरीब है, इस तरीके से अवस्था की बात की जाती है। इसके बाद में कोई वर्ब नहीं आती, तो स्टेट की बात की जा रही है। तो टीचर होना, यहाँ पर टीचर है, I am a teacher, simple सा है। अब यहाँ पर एम के बाद टू नहीं आया है, लेकिन देखिए एक और सेंटेंस है, वह खुश है तो ही इज़ हैप्पी, वो हैप्पी है, खुश है। अब यहाँ पर जो है काम बाकी नहीं है, इसमें is am के बाद में जो है कोई adjective लगकर आ जाता है, जहाँ पर बिना वर्ब के, यानी is am के बाद में कोई वर्ब नहीं है। खुश होना, ठीक है, और टीचर होना, स्टेट की अवस्था की बात की जाती है। तो ऐसे सेंटेंसेस तो यहाँ पर तो है, होने को है ऐसा सेंस नहीं निकल कर आ रहा। लेकिन अब सेम ऐसे ही वॉज का यूज़ हो जाएगा, वॉज और वर का यूज़, अगर वह खुश था तो इस तरीके से अगर पास्ट का सेंटेंस होगा, पास्ट की अवस्था, स्टेट की बात की जाएगी सब्जेक्ट की। अब यहाँ पर देखें, मैं अध्यापक बनने को हूँ या फिर होने को हूँ, इस तरीके से बनने या होने दोनों तरीके से आप कह सकते हैं, होने को हूँ या बनने को हूँ। तो I am to be a teacher, तो यहाँ पर आई फिर एम फिर टू के साथ बी लगा है। ये जो बी है ना, ये बी, ये V वन है, क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अगर हम स्टेट की बात करेंगे, is to, am to, are to या वॉज, was to या वर टू, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी। तो अगर हम स्टेट की बात करते हैं तो यहाँ पर is am are was were फिर टू लगाकर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, यानी होने की बात करेंगे, स्टेट की बात करेंगे, जैसे टीचर होना, अमीर गरीब, छोटा काला गोरा, इस तरीके से। तो बी लगाकर हम वो अवस्था का जिक्र करेंगे, अवस्था लिखेंगे। Am to be a teacher, clear है? एम टू फिर be a teacher, I am to be a teacher मतलब मैं अध्यापक बनने को हूँ, मैं अभी हूँ नहीं। जहाँ पर कंफर्म था कि हम एक टीचर हैं, जैसे मैं I am a teacher, मैं टीचर हूँ, यहाँ पर पेंडिंग नहीं है काम, मैं हूँ तो हूँ टीचर। लेकिन यहाँ पर मैं होने को हूँ या बनने को हूँ तो I am to be a teacher. कब बनूँगा ये फिक्स नहीं है, लेकिन बनने को हूँ, जल्दी या लेट जो भी है, ठीक है। फिर यहाँ पर जैसे मैं स्कूल जाने को हूँ, अब यहाँ पर स्कूल जाने की बात आ रही है तो यहाँ पर भी टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। यहाँ पर जो है बी लगाकर स्टेट आ गया था, ठीक है, और यहाँ पर टू के साथ जो है वर्ब आ जाएगी, यानी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो कि बेस फॉर्म होती है वैसे, ठीक है। मोस्टली जो बेस फॉर्म होती है वो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के रूप में ही होती है, इसलिए आप ऐसे समझ लें कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो I am to go to school, तो यहाँ पर एम लगकर फिर टू गो आ गया है। ये जो टू गो है ये इन्फिनेटिव है, ये इन्फिनेटिव है। तो I am to go to school मतलब कि मैं स्कूल जाने को हूँ, मैं स्कूल जाने को हूँ, मैं अभी गया नहीं हूँ, मेरा जो स्कूल जाना है वो अभी पेंडिंग है, अधूरा है, आ, स्कूल जाना अभी बाकी है। तो यहाँ पर सेम ऐसे ही वॉज वर का इस्तेमाल कर कर टू लगाकर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म अगर हम लगा देंगे तो यही सेंटेंस पास्ट में बन जाएगा। तो आप is am are was were का इस्तेमाल कर सकते हैं और कोई काम होने को है इस सेंस से आप सेंटेंसेस बना सकते हैं, मतलब काम हुआ नहीं, अभी पेंडिंग है, अभी बाकी है। अब जैसे वह यहाँ आने को है, वह ही या शी जो भी है, ठीक है, मेल या फीमेल, तो he is to come here, he is to come here, वह यहाँ आने को है।
इज़ लगकर फिर टू के साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये इन्फिनेटिव हो गया। इंग्लिश की ग्रामर की भाषा में हमने बोला infinitive. Is am are was were के साथ टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो यहाँ तक तो क्लियर हो गया, ठीक है। अब ऐसा ही आप is M R का यूज़ कर सकते हैं, was were का सब्जेक्ट के अनुसार, टेंस के अनुसार। फिर आगे अब इसी का जब पैसिव बनाएंगे, जैसे मैंने पहले ही बताया कि is M R फिर To be लगाकर फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाना हमको पड़ेगा। जैसे खाना बनाए जाने को है, पैसिव क्या होता है, जब हम शुरुआत में काम का जिक्र करते हैं, कोई काम किया जाना है या किए जाने को है, इस तरीके से, तो कमरा साफ़ किए जाने को है, खाना बनाए जाने को है, तो ये जो खाना बनाने का काम है या कमरा साफ़, अ, करने का काम है, इसको हमने शुरुआत में मेंशन किया है, शुरुआत में इसका जिक्र किया है, शुरुआत में इसको बताया है, और किसके द्वारा किया जाना है तो लास्ट में बाय लगाकर आप बता सकते हैं। पैसिव में ऐसा रूल होता है। तो food is to be cooked, food is to be cooked मतलब खाना बनाया जाने को है, यहाँ पर भी काम होना है, बाकी है, लेकिन ये पैसिव में आ गया। पैसिव में क्या होता है, हम काम का जिक्र शुरुआत में कर देते हैं। The room is to be cleaned मतलब कमरा साफ किए जाने को है, कोई काम किया जाने को है तो is to be verb की third form, is am are to be plus verb की थर्ड फॉर्म, और पैसिव ही हम जब पास्ट का ऐसा ही बनाएंगे तो वहाँ पर was were to be plus verb की थर्ड फॉर्म। अब यहाँ पर जैसे खाना बनाए जाने को है तो पास्ट में जाएंगे तो खाना बनाए जाने को था, तो यहाँ पर food was to be cooked, बस इसका चेंज हो जाएगा, पास्ट में चला जाएगा, वॉज और वर आ जाएगा सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। क्लियर है। अब सड़कों की मरम्मत की जाने को है, सड़कों का काम किया जाना है, शुरुआत में मेंशन किया तो the roads are to be repaired, मतलब कि अभी जो रोड्स हैं उनको रिपेयर, अ, सही किया जाना है, मरम्मत उनकी की जानी है, अभी वो काम बाकी है। The roads are to be repaired. तो यहाँ पर सेंस आपको समझ में आ गया कि किस तरीके से To be लगाकर वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाई जा रही है। तो हमने कैसे इन्फिनेटिव का पैसिव बनाया, क्या सेंस निकल रहा है, कोई काम होने को है। इस तरीके से हिंदी की पहचान तो ये होगी। फिर आगे देखिए इज, ये तो हो गया is to, am to, are to, was were to plus verb की फर्स्ट फॉर्म और To be लगाकर वर्ब की थर्ड फॉर्म कैसे इस्तेमाल की जा रही है। अब नेक्स्ट है कि is M R के बाद में अबाउट लगकर फिर टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ जाती है। was were के आ, साथ अबाउट लगकर टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ जाती है। मतलब कि कोई काम बहुत जल्द होने को है या तुरंत ही होने को है, होने वाला है, ऐसे भी हो सकता है, तुरंत होने को है, जल्दी, मतलब कि सेंस जहाँ जल्दी होने का निकले, किसी काम का जल्द ही होना है ऐसा पाया जाए तो अबाउट का यूज़ हो जाता है। तुरंत ही जल्द ही कोई काम होने वाला है तो अबाउट का हम बीच में यूज़ कर देंगे।
जैसे एग्जाम्पल देखें, मैं स्कूल जाने वाला हूँ, मतलब मैं यहाँ पर मैं स्कूल जाने वाला हूँ बोले या जाने को हूँ, कैसे भी बोल सकते हैं, लेकिन जो काम है जल्द या तुरंत होने को है या होने वाला है, तो I am about to go to school, मतलब अभी हो सकता है दो तीन सेकंड में या पाँच मिनट में आप तुरंत ही निकलने वाले हैं, निकलने को है, तो अबाउट का यूज़ कर कर उसमें जो है जल्दीबाजी दिखाने के लिए अबाउट का यूज़ कर सकते हैं। जैसे वह खाना बनाने वाली है, बनाने को है, तुरंत या अभी जल्दबाजी की बात है, तो अबाउट का यूज़ कर देंगे। She is about to cook food, ठीक है, she is तुरंत ही वो बनाने को है या बनाने वाली है। तो इस तरीके से यूज़ हम कर देंगे अबाउट का बीच में। और पैसिव बनाने के लिए जैसे टू के बाद में क्या होता है, टू के बाद में बी लगाया जाएगा और फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो पैसिव बन जाएगा। ये जो सब्जेक्ट है शुरू में नहीं आएगा, काम को मेंशन कर देंगे पैसिव में। अब आगे है is M R के साथ गोइंग लगाकर फिर टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ जाती है। सेम ऐसे ही ये प्रेजेंट में है तो पास्ट में जाएंगे तो was वर का इस्तेमाल कर देंगे, फिर गोइंग लगाकर टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगा देंगे। अब यहाँ पर इसका क्या सेंस निकलता है, इसके सेंस और इसकी मीनिंग भी देख लेते हैं। जैसे कि फ्यूचर में कोई काम होना है और योजना बन चुकी है, प्लानिंग हो गई है आपकी, काम का होना तय है, ठीक है, प्लानिंग के आधार पर, योजना के आधार पर कोई काम होना है, तो वहाँ पर आप गोइंग टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करेंगे। टेंसेस के अनुसार प्रेजेंट की बात है तो is M R, और था यानी पास्ट में जाएंगे तो was वर का यूज़ हो जाएगा। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल है I am going to Delhi, मैं दिल्ली जाने वाला हूँ, दिल्ली जाने को हूँ, कैसे भी हो सकता है, लेकिन दिल्ली जाने की जो प्लानिंग है, जो योजना है वो पहले से बन चुकी है, पहले से बन चुकी है, तो यहाँ पर I am going to Delhi, मेरा जो दिल्ली जाना है वो तय है। फिर यहाँ पर है जाने वाला हूँ या जाने को ही, हिंदी में, हिंदी में दोनों तरीके से ही पहचान की जा सकती है, बस प्लानिंग और योजना का ध्यान रखना। योजना के साथ, पूर्व नियोजित योजना के साथ, प्लानिंग के साथ कोई काम हो रहा है तो गोइंग टू। उसकी शादी होने वाली है, she is going to get married, तो यहाँ पर शादी होना तय है, क्या है शादी होना, तो गोइंग टू। शादी हो, is am are was were का सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग टेंस के अनुसार आप यूज़ कर लेंगे। तो प्लानिंग के साथ, योजना के साथ कोई काम होने वाला है या होने को है, होने जा रहा है, किसी भी तरीके से एंडिंग हो सकती है हिंदी के वाक्य की, तो वहाँ पर गोइंग टू का यूज़। आगे देखिए, किसी काम के होने की संभावना, पॉसिबिलिटी अधिक होती है प्रिडिक्शन के सेंस में। अगर प्रिडिक्शन करते हैं, ठीक है, प्रिडिक्ट करते हैं या पॉसिबिलिटी संभावना अधिक होती है, तो वहाँ पर भी, ठीक है, वहाँ पर भी हम गोइंग टू का यूज़ करेंगे। जैसे कि एग्जांपल देखें, आसमान बहुत काला है, the sky is very black, बारिश होने वाली है।
तो बारिश होने की प्रिडिक्शन की गई है, तो यहाँ पर हो-, काम को होने की संभावना यानी बारिश होने की संभावना अधिक है, तो it is going to rain यानी कि बारिश होने वाली है, कोई काम होने वाला है तो बारिश होने वाला जो काम है वो होने वाला है, तो it is going to rain. तो इज़ गोइंग टू और रेन जो है बारिश होने का काम यानी कि क्रिया होने वाली है। तो ऐसे सेंस में भी, पॉसिबिलिटी के सेंस में जहाँ पर जो है ज़्यादा संभावना होगी तो वहाँ पर भी गोइंग टू का यूज़ होता है। ये दूसरा सेंस है गोइंग टू का। साढ़े आठ बज गए हैं, आपकी ट्रेन छूटने वाली है, तो मतलब जो ट्रेन का आने का समय एट थर्टी ही होगा, तो आपकी ट्रेन छूटने वाली है, संभावना अधिक है, तो it, it's eight thirty, you are going to miss your train. तो आप अपनी जो ट्रेन है उसको मिस करने वाले हैं, मिस कर देंगे जैसे भी है, ठीक है, ये काम होने वाला है। तो यहाँ पर भी जो है काम हुआ नहीं है, काम होना बाकी है, मतलब ट्रेन का छूटना भी बाकी है, बारिश का होना भी बाकी है, लेकिन संभावना यहाँ पर पॉसिबिलिटी जो है अधिक की जा रही है, ज़्यादा की जा रही है। और यहाँ पर प्लानिंग हो रखी है, ठीक है, यहाँ पर भी प्लानिंग हो रखी है, काम जो है यहाँ पर भी बाकी है, होना है अभी फ्यूचर में, शादी होनी है, अभी नहीं हुई है लेकिन होनी है, यहाँ पर प्लानिंग हो रखी है। क्लियर है, दो सेंस, प्रिडिक्शन वाला, पॉसिबिलिटी वाला, और एक सेंस जो है योजना बना ली है। और अगला जो यूज़ है, तुरंत ही कुछ करने जा रहे हैं, तो वहाँ पर जब हम आम बोलचाल में बोलते हैं कि तुरंत ही कोई काम करने जा रहे हो, जैसे मैं पढ़ने वाला हूँ, मैं नहाने वाला हूँ, या फिर मैं खाना बनाने वाला हूँ, या मैं खाना बनाने वाली हूँ, कपड़े धोने, अ, वाला हूँ या वाली हूँ, तो कोई काम करने वाले हैं या करने जा रहे हैं, हिंदी में चाहे कैसे भी हो सकता है, लेकिन तुरंत करने वाले हैं, तुरंत करने जा रहे हैं। तो जैसे मैं सोने जा रहा हूँ, आप बेडरूम की तरफ बढ़ रहे हैं और जा ही रहे हैं, ठीक है, तुरंत ही जा रहे हैं, जिस टाइम बोल रहे हैं उसी वक्त जा रहे हैं। जैसे मैं नहाने वाला हूँ और उसी वक्त आप नहाने जा रहे हैं, तो वहाँ पर भी ऐसे सेंस में भी गोइंग टू का यूज़ होता है। I am going to go to bed, I am going to go to bed, तो वहाँ पर भी अभी काम होना बाकी है, लेकिन तुरंत ही वो हो जाएगा। क्लियर है, इस तरीके से गोइंग टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं, हैज़ टू, हैज़ के साथ टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी, हैव के साथ टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, हैड के साथ टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी। तो यहाँ पर क्या सेंस निकलेगा, करना है, हिंदी में जो अगर आप पहचान की बात करें तो करना है, करना पड़ता है। तो यहाँ पर कोई काम आपको करना है या करना पड़ता है, चाहे मजबूरी में करे, चाहे आपकी, आपको उस काम की ज़रूरत है या फिर आप बाध्य हैं, ठीक है, बाध्य हैं, करना ही करना है, तो ऐसे सेंस में मजबूरी में करें या फिर आपकी कोई ज़रूरत है उस सेंस में करें, तो आपको करना पड़ता है या करना है, ऐसे पहचाने जाएँगे अगर हिंदी के वाक्यों की आप पहचान की बात करें तो। चलिए सेंटेंसेस देखें।
यहाँ पर देखिए और भी चीज़ कि किसी भी स्कूल या ऑफिस का कोई नियम हो सकता है जिसका आपको पालन करना है, ठीक है। कोई भी स्कूल या आपकी जो ऑफिस जहाँ आप जा रहे हैं वहाँ का नियम है, चाहे आप मजबूर हो, बाध्य हो, आपकी ज़रूरत भी है ऑफिस जाना है, तो वो आपको करना ही करना है। चलिए अब यहाँ पर जैसे तुम्हारे पास कार है, तुम्हारे पास कार है, यू हैव अ कार, तो हैव के बाद में यहाँ पर टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ नहीं हुआ है। तो कोई चीज़ है आपके पास, सेम ऐसे ही यहाँ पर कार होने की बात कही गई है, तो यहाँ पर जो है काम जो है दर्शाया जाएगा। जैसे कि तुम्हें कार है ये, ठीक है, इसको क्लियर, अ, सही कर ले। तुम्हें कार खरीदनी है, तुम्हें कार खरीदनी है या खरीदनी पड़ती है, तो यहाँ पर खरीदनी है, ज़रूरत है, ठीक है। फीलिंग जो आ रही है ज़रूरत की भी आ सकती है, या फिर आप बाध्य हो वैसी फीलिंग भी आ सकती है, मजबूर हो ऐसी फीलिंग भी आ सकती है। तो you have to buy a car, देखिए हैव के बाद में टू बाय खरीदना, खरीदना एक, अ, जो है वर्ब के रूप में, यहाँ पर तो टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ रही है, लेकिन यहाँ पर हैव के बाद में टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं आई। पोजेशन में कोई चीज़ आपके पास है, उस सेंस में आप हैज़ हैव हैड का यूज़ करते हैं। सेम ऐसे ही यहाँ पर काम जो है, ये जो काम है इसके लिए आप बाध्य हैं या फिर आपको ये काम करना है कार को खरीदने का, तुम्हें कार खरीदनी है, हो सकता है कि आपकी ज़रूरत भी हो, ठीक है, तुम्हारी ज़रूरत भी हो, तो you have to buy a car, तुम्हें एक कार खरीदनी है। ऊपर वाले सेंटेंस में तो कार है और यहाँ पर कार को खरीदने का काम है वो बताया गया है कि ये काम आपको करना है। फिर देखिए मुझे कमरा साफ करना पड़ता है, अब यहाँ पर पड़ता है ऐसा सेंस निकल रहा है तो मजबूरी वाली फीलिंग आ रही है, तो I have to clean the room, मुझे तो करना ही पड़ता है, तो करना है, मजबूर हूँ चाहे कुछ भी कहे, तो मुझे जो है कमरा साफ करना पड़ता है, I have to clean the room, तो ये तो मेरा काम है, मजबूरी समझे या ज़रूरत समझे, मुझे कमरा साफ नहीं करना पड़ता। अगर नेगेटिव बनाते हैं तो I don't have to clean the room, तो वहाँ पर आप क्या यूज़ कर देंगे, आई के साथ डोंट और शी और ही हो जाएगा तो डजेंट हो जाएगा, ठीक है, डजेंट डज नॉट, इस तरीके से, अ, जो सब्जेक्ट होगा उसके अनुसार। फिर आगे है तुम्हें घर छः बजे पहुँचना है, तुम्हें घर छः बजे पहुँचना है, करना है तो ना है से मतलब आप बाध्य हैं कि आपको छः बजे पहुँचना ही है। हो सकता है ज़रूरत है, पहुँचना पड़ता है तो ऐसे बोलेंगे तो एक ज़रूरत वाली फीलिंग, अ, मजबूरी वाली फीलिंग आ जाएगी। क्लियर है। You have to reach home at six, you have to reach home at six, यानी छः बजे तो तुम्हें घर पहुँचना है। और दूसरा सेंस डेली रूटीन के काम जो आपको रोज़ करने पड़ते हैं, चाहे रोज़ाना करें, महीने में, जो भी डेली रूटीन के काम हैं वो करने पड़ते हैं, उस सेंस में वहाँ पर भी हम जो है हैव टू has to का यूज़ करते हैं।
जैसे प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में मुझे रोज़ छः बजे उठना पड़ता है, तो पड़ता है तो मजबूरी वाली फीलिंग आ रही, लेकिन ये डेली रूटीन है आपका रोज़, ठीक है, रोज़ उठना पड़ता है तो I have to get up at six every day. रोज़ाना कोई काम करना पड़ता है तो वहाँ पर भी आप हैज़ टू हैव टू का यूज़ कर सकते हैं। मुझे रोज़ चाय बनानी पड़ती है। अब यहाँ पर मैं रोज़ चाय बनाती हूँ तो वो सिंपल प्रेजेंट टेंस यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में जैसे हम यूज़ करते हैं वैसे कर लेंगे, लेकिन यहाँ पर हैज़ टू हैव टू का यूज़ करना है और उसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगानी है, तो मुझे रोज़ चाय बनानी पड़ती है, I have to make tea every day, तो कोई काम करना पड़ता है या करना है या करती हूँ तो वहाँ पर आप जो है सिंपल प्रेजेंट टेंस में ता है, ती है, ते है से जो है आप डेली रूटीन बताते हैं वैसे। और करना पड़ता है, उठना पड़ता है, पढ़ना पड़ता है, ऐसे डेली रूटीन आप बताते हैं तो हैव टू का यूज़ या has to का यूज़ करेंगे। अब पास्ट में सेम ऐसे ही had to का यूज़ हो जाएगा, करना पड़ा या करना था। यहाँ पर इसकी पहचान, कोई काम आपको करना पड़ा या करना था। मुझे कल जो है कमरा साफ करना पड़ा, क्या करना पड़ा? कमरा साफ करना पड़ा, तो I had to clean the room yesterday. तो बीते हुए समय में कोई काम करना पड़ा तो हैड टू फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो ये टू जो है इस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ जुड़ा हुआ है, ये इन्फिनेटिव। तो has, have, had और फिर टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। इस तरीके से आप चाहे मजबूर हो, ज़रूरत हो, बाध्य है, वो काम तो आपको करना ही करना है या फिर करना पड़ता है। फिर आगे देखिए, मुझे कल कमरा साफ नहीं करना पड़ा। अब नेगेटिव भी, जैसे यहाँ पर नेगेटिव बनाएंगे तो did not के साथ हैव आ जाएगा, तो यहाँ पर ये जो हैव है इसको आप हैड में चेंज ना करें, did not have. तो यहाँ पर did not have यानी मुझे कल कमरा साफ नहीं करना पड़ा, नेगेटिव सेंटेंस में सभी के साथ did not have. Past में, पास्ट की बात होगी तो वहाँ पर डजेंट हैव और डोंट हैव, वो प्रेजेंट में। I didn't have, did not have to clean the room yesterday, तो नहीं काम करना पड़ा, मुझे कमरा साफ जो है नहीं करना पड़ा। अब पैसिव में बनाएंगे तो क्या करेंगे, has, have, had आ जाएगा, टू बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाकर। तो जो पैसिव बनाएंगे उसमें वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ करना पड़ता है, मतलब वर्ब की थर्ड फॉर्म लगती ही लगती है पैसिव जब बनाते हैं। यानी शुरुआत में हम काम के ऊपर फोकस ज़्यादा करते हैं, शुरुआत में जो है हम काम को ही इंडिकेट करते हैं, बताते हैं। जैसे मुझे रोहन का होमवर्क करना पड़ा, मुझे रोहन का होमवर्क करना पड़ा, मुझे, तो I had to do Rohan's homework, I had to do Rohan's homework, मतलब मैंने किया, तो यहाँ पर किसने किया, मैंने किया, तो शुरुआत में सब्जेक्ट लिखा है।
अब यहाँ पर मेरे को होमवर्क की बात जो है वो शुरुआत में रखनी है कि रोहन का होमवर्क करना पड़ा। अब यहाँ पर मैंने किया ऐसा मैंने नहीं बताया, तो Rohan's homework had to be done. Rohan का जो है काम किया आ, गया है, मतलब करना पड़ा है। किसको करना पड़ा, यहाँ पर जो है हैड टू है तो करना पड़ा है, नहीं लगाएँगे। तो करना पड़ा तो किसने किया, मैंने किया यहाँ पर, ठीक है। सब्जेक्ट मैंने यहाँ पर मेंशन नहीं किया, मैंने नहीं बताया कि मैंने किया, बस मैंने उस काम को जो बताया कि रोहन का जो होमवर्क है करना पड़ा, रोहन का होमवर्क काम को करना पड़ा, तो Rohan's homework had to be done. तो यहाँ पर देखिए हैड फिर टू बी फिर डन, तो ये पैसिव में इस तरीके से देखेंगे तो पहचान जाएँगे कि ये पैसिव में है। अब ये हैड टू डू, यहाँ पर हैड के बाद में टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये एक्टिव में है और इसी एक्टिव का ये पैसिव बन गया है। फिर आगे बढ़ते हैं, मुझे बर्तन धोने पड़ते हैं तो I have to wash the dishes, मुझे बर्तन धोने पड़ते हैं। अब बर्तनों की धुलाई करनी पड़ती है, अब मैं करती हूँ ये मैंने नहीं बताया, जो काम मुझे करना पड़ता है ना उसके ऊपर ज़्यादा फोकस किया। Dishes have to be washed, dishes have to be washed, तो खुद से तो हुई नहीं, ठीक है, किसी ने किसी ने आ, किसी पर्सन ने तो की है, उस पर्सन को हम लास्ट में बाय लगाकर इंडिकेट कर सकते हैं, बता सकते हैं। बर्तनों की धुलाई करनी पड़ती है, कोई काम करना पड़ता है, तो dishes have to be washed. तो इस तरीके से जो है एक्टिव से पैसिव कैसे बनाएँगे ये भी देख लिया आपने। अब बढ़ते हैं आगे, वांट टू का यूज़ देख लेते हैं। Want to, want to plus verb की फर्स्ट फॉर्म यहाँ पर लगा देंगे, वांट के साथ टू फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। कोई काम जो है इच्छा के साथ कोई काम करना चाहते हैं, अपनी इच्छा से, आपकी डिज़ायर है, इच्छा है, तो वहाँ पर वांट का यूज़ होता है। मैं बर्तन धोना चाहता हूँ, तो यहाँ पर अगर प्रेजेंट में होगा तो वांट हो जाएगा, अगर पास्ट की बात चाहता था होगा, पहचान इसकी चाहता था, चाहती हूँ, इस तरीके से हो जाएगा चाहने की बात, तो वांट हो जाएगा और पास्ट में वांटेड हो जाएगा। क्लियर है, वांट और पास्ट में वांटेड जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है। मैं बर, मैं बर्तन धोना चाहता हूँ, I want to wash the dishes. यहाँ पर मजबूरी नहीं है, मेरी जो है इच्छा है, मैं चाहता हूँ या मैं चाहती हूँ। फिर इसी को मैं चाहता था, मैं बर्तन धोना चाहता था, मेरे डिज़ायर थी पास्ट में, तो I wanted to wash the dishes. तो यहाँ पर जो बदलाव है पास्ट का वांटेड में हो जाएगा, वॉश में नहीं करेंगे, ठीक है। टू के साथ तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ होगा, जो होती है हालाँकि बेस फॉर्म है, लेकिन मोस्टली बेस फॉर्म वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में ही होती है। तो आप स-, आप ऐसे समझ सकते हैं कि टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ वांटेड के बाद या वांट के बाद। चलिए डिज़ायर के साथ कोई काम करेंगे तो वांट लगा देंगे। अब यहाँ पर देखिए have had to आ जाएगा, फिर यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, हैज़ फिर हैड टू आ जाएगा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस जो है उसका पैटर्न है। सेम ऐसे ही आप पास्ट परफेक्ट टेंस का पैटर्न भी, अ, बना सकते हैं। वहाँ पर दो बार हैड हैड आ जाता है, फिर टू लगकर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो हम प्रेजेंट परफेक्ट में देख लेते हैं, जैसे कि सेंटेंस होता है ना, मैंने खाना बना लिया है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में कोई काम कर लिया है। तो हैज़ हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, तो I have cooked food, I have cooked या फिर I have cooked food, इस तरीके से मैंने खाना बना लिया है। तो यहाँ पर इन्फिनेटिव लगाएंगे तो कैसे यूज़ होता है, ये तो जो टेंस है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, हैज़ और हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगती है, ये तो उसका फॉर्मूला है, स्ट्रक्चर है। बाध्यता है, ज़रूरत है या मजबूरी है, इस तरीके से हम दिखाएंगे ना, इस तरीके से तो हम यूज़ करेंगे has to, have to, had to, इनका यूज़ करेंगे अगर हम परफेक्ट टेंस में ये मजबूरी, बाध्यता, ज़रूरत दिखाते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखें, मुझे खाना बनाना पड़ गया है, तो परफेक्ट टेंस में जो है मजबूरी दिखाई, तो I have had to cook. तो यहाँ पर हैव के साथ, हैव के साथ जो है आपको थर्ड फॉर्म चाहिए तो हैड आ गया, ठीक है, थर्ड फॉर्म, और फिर इन्फिनेटिव के लिए टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो मुझे खाना बनाना पड़ गया है, कोई काम करना पड़ गया है परफेक्ट टेंस में, ये प्रेजेंट का परफेक्ट है, तो यहाँ पर क्या करना है, have had to plus verb की फर्स्ट फॉर्म, इस तरीके से आप लगा देंगे। क्लियर है। फिर आगे है उसे अंग्रेज़ी सीखनी पड़ गई है। एक तो है कि उस, अ, पढ़ना, जो पढ़ना है यहाँ पर मजबूरी को दर्शा रहा है। एक तो उसने अंग्रेज़ी सीख ली है, सीख लिया है, इस तरीके से प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में जैसे हम सेंटेंसेस को बनाते हैं, लेकिन मजबूरी के साथ हम दिखा रहे हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में कि उसे अंग्रेज़ी सीखनी पड़ गई है। तो ही has had to, ही है, ठीक है, ही तो इसलिए has, he has had to learn English, उसे अंग्रेज़ी, उसने अंग्रेज़ी सीखी है। ये तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का यहाँ पर सेंटेंस है, यहाँ पर इसमें मजबूरी नहीं दिखाई है। तो यहाँ पर क्या होगा, हैज़ हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लग जाएगी, तो ही हैज़ लर्न इंग्लिश। लेकिन इस ऊपर वाले सेंटेंस में ये तो है उसने अंग्रेज़ी सीखी है, तो यहाँ पर तो कोई मजबूरी नहीं है, उसे अंग्रेज़ी सीखनी पड़ गई है, तो पढ़ने से हमको लग गया कि यहाँ पर मजबूरी वाला सेंस आ रहा है। तो इस तरीके से हैज़ हैड टू का यूज़ हुआ है, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लर्न। क्लियर है, उम्मीद है समझ में आ गया होगा, थोड़ा आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। अब देखिए यूज्ड टू का यूज़, बीते हुए समय में कोई काम किया करते थे तो वहाँ पर यूज्ड टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी। जैसे कि मैं शहर में, अब जो पहचान होती है ना, किया करता था, ता था, ती थी, ते थे, इस तरीके से पहचान निकल कर आती है हिंदी के सेंटेंसेस में। तो ऐसे थोड़ा पहचानना इजी हो जाता है हिंदी की पहचान के साथ, और फिर थोड़ा सेंस को समझेंगे तो आपको समझ में आ जाता है। जैसे मैं शहर में रहा करता था, पास्ट में बीते हुए समय में, तो I use to live in the city, used आ जाएगा, फिर आई के बाद यूज्ड, फिर टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। क्लियर है, मैं शहर में रहा करता था, तो यहाँ पर टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। गांव में आम के पेड़ हुआ करते थे, हुआ यानी कोई चीज़ होने का सेंस, अस्तित्व की बात की जा रही है, और स्टेट की बात की जा रही है, जहाँ पर एक्शन की बात नहीं की, अम, एक्शन की बात नहीं की जा रही है, बिना एक्शन वाला सेंटेंस है। जैसे कि हुआ करते थे, आम के पेड़ों के होने की बात कही गई है तो यूज्ड टू के साथ हम बी होने के लिए हम बी लगा देंगे। ये भी क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है टू के साथ और ये होने का सेंस दे रही है, ठीक है। There used to be mango trees in the village, there used to be mango trees in the village. Next देखिए, वह ईमानदार हुआ करता था, बी होना, हुआ वाला सेंस आ जाएगा तो टू के साथ बी लगा देना है। और यहाँ पर ऑनेस्ट होने की बात कही जा रही है, ठीक है, बी के बाद में क्या होने की बात कही जा रही है वो लिखना है। बी यहाँ पर टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का काम कर रहा है, तो वह ईमानदार हुआ करता था, ही यूज to be honest, होने का सेंस बी लगाना है। वह अंग्रेज़ी सिखाया करता था, तो सिखाने की बात है तो to teach, he used to teach English, he used to teach English, to के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म सभी में। यहाँ पर देखिए उसके पास कार हुआ करती थी, हुआ तो यहाँ पर होने की बात कही जा रही है कोई चीज़, तो टू के साथ होने के सेंस में हैव, ठीक है। यहाँ पर कार कोई चीज़ है आपके साथ, पोजेशन की बात है तो हैव का यूज़ करेंगे, टू के साथ हैव आएगा, टू के साथ हैज़ नहीं आएगा, ठीक है। टू जो है अपने बगल में बेस फॉर्म लेता है, तो यहाँ पर आप देखें कि ही है और लगा दें हैज़ की, ही के साथ तो हैज़ आता है, नहीं, टू के साथ बेस फॉर्म है। तो मोस्टली जो है, अ, बेस फॉर्म जो होती है वो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के रूप में ही होती है। बस कंफ्यूजन क्या होता है, एक तो be verb is am are was were be verb जो होती है उनमें, और एक हैव वाले में भी आपको थोड़ा कंफ्यूजन नज़र आएगा। जो मॉडल्स को पढ़ते हैं तो वहाँ पर आपको ये जो है डाउट रहता है, जो कई बार मैंने आपको बताया है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। उसके पास कार हुआ करती थी तो ही use to have a car, तो यहाँ पर पास कोई, कोई कहीं पर रहा करता था या कुछ किया करता था, हुआ करता था, यूज्ड टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अब आगे हैविंग टू, हैविंग टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, यहाँ I N G नहीं लगाना है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ठीक है, हैविंग टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। कोई काम करना पड़ रहा है या कोई काम करना पड़ रहा था, तो मजबूरी, कंटिन्यूटी में जो मजबूरी दिखाते हैं तो हम हैव का हैविंग बना देंगे और यहाँ पर is एम आर का यूज़ कर देंगे, यानी पढ़ रहा है प्रेजेंट में, ठीक है। और अगर पास्ट की बात है तो वॉज वर का यूज़ कर देंगे। कंटिन्यूस टेंस की जैसे ये सेंटेंसेस मजबूरी के साथ शो होंगे। जैसे कि मैं खाना बना रहा हूँ तो I am cooking, मैं खाना बना रहा हूँ, यहाँ पर तो मजबूरी नहीं आ रही, लेकिन यहाँ है जैसे मुझे खाना बनाना पड़ रहा है, I am having to cook food, I am having to cook food, तो यहाँ पर टू कुक वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो यहाँ पर ये जो एम लगा है ना, is am are was were, जो भी टेंस होगा, जैसे मुझे खाना बनाना पड़ रहा था तो I was आ जाएगा, रहा था, था में तो was, I was having to cook food. तो मजबूरी के साथ, मजबूरी दिखाने कंटिन्यूस टेंस के साथ तो is am are was were लग जाएगा, फिर हैविंग प्लस हैविंग के बाद में टू, प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जैसे इस सेंटेंस में है। फिर देखिए विल हैव टू, तो यहाँ पर फ्यूचर की बात, कोई काम करना होगा या करना पड़ेगा, जैसे तुम्हें खाना बनाना होगा या तुम्हें खाना बनाना पड़ेगा, तो यहाँ पर you will have to cook, you will have to cook या कुक फूड, कुक का मतलब भी खाना पकाना होता है, तो you will have to cook. तो यहाँ पर फ्यूचर की मजबूरी के सेंस में कि ये आपको काम करना पड़ेगा या करना होगा। लेकिन संभावना के सेंस में आएंगे ना, मतलब कि तुम्हें शायद खाना बनाना होगा या बनाना पड़ेगा शायद, तो may have to आ जाएगा। और शायद ही तुम्हें खाना बनाना होगा तो माइट हैव टू, संभावना कम होगी तो शायद ही वाली फीलिंग होगी तो माइट हैव आ जाएगा, फिर टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। पक्का या ज़रूर तुम्हें खाना बनाना पड़ेगा या होगा तो must have to plus verb की फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी, मतलब यहाँ पर श्योरिटी ज़्यादा, मस्ट से कम मे आ जाएगा और शायद ही वाली फीलिंग में मे से भी कम जो है संभावना तो माइट आ जाएगा। और करना ही करना है फ्यूचर में ये काम तुमको करना ही करना होगा इस सेंस में, तो will have to, will have to. तो यहाँ पर जो है पॉसिबिलिटी दिखा सकते हैं प्रेजेंट और फ्यूचर की मे का यूज़ कर कर, may have to, might have to, must have to. Feeling शायद करना होगा, शायद ही करना होगा या पक्का करना होगा और करना ही होगा तो विल हैव टू यहाँ पर आपने देखा ही, तुम्हें खाना बनाना पड़ेगा या खाना बनाना होगा तो विल हैव टू कुक। और संभावना के सेंस में आप इनका यूज़ कर देंगे मे, माइट और मस्ट का। अब देखिए यहाँ पर एक्टिव जब बनाते हैं तो is एम आर हो गया, was were हो गया, तो टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। जब इसी का पैसिव बना देते हैं तो is am are, was were हो गया, फिर टू भी लगाकर वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो यहाँ इस तरीके से एक्टिव से पैसिव बनाने के लिए टू बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। जैसे हैज़, हैव, हैड हो गया, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। इसी का जो पैसिव बनाते हैं तो has, have, had, to be plus verb की third form, to be plus verb की थर्ड फॉर्म। ये जो इन्फिनेटिव है इनका इस तरीके से एक्टिव से पैसिव वर्जन बना लिया जाता है। तो यहाँ पर जो है मैंने सेंस को समझाने की कोशिश की है, मतलब टू लगाकर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज्ड के साथ हो गया, हैज़, हैव, हैड के साथ हो गया, is am are, was, were, want, wanted, इन सभी के साथ टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म इन्फिनेटिव लगाने पर, लगाने पर क्या सेंस निकल कर आता है, क्या मीन निकल कर आता है और कैसे आप समझेंगे। तो सिंपल सी भाषा में आपको समझ, आ, समझाने की कोशिश करी है। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। तो आज की वीडियो में बस इतना।